हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस video में आपको बताएंगे कि sut putra natak ka Saransh कैसे लिखेंगे। तो doston, इसमें चार अंक होते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि प्रथम अंक में क्या लिखेंगे। तो doston, ध्यान से video में देखिए। sut putra natak के लेखक डॉक्टर गंगा सहाय प्रेमी हैं। परशुराम केवल ब्राह्मणों को ही धनुर्विद्या सिखाते हैं, क्षत्रियों को नहीं। कर्ण एक महान धनुर्धर बनना चाहते हैं, अतः वे स्वयं को ब्राह्मण बताकर परशुराम जी से धनुर्विद्या सीखने लगते हैं। एक दिन परशुराम जी कर्ण की जंघा पर सिर रखकर सोए हुए थे कि एक कीड़ा कर्ण की जंघा को काटने लगता है, जिससे रक्त बहने लगता है। रक्त स्राव होने पर भी कर्ण दर्द सहन कर जाते हैं। कर्ण की सहनशीलता को देखकर परशुराम जान जाते हैं कि वह क्षत्रिय है। पूछने पर कर्ण उन्हें सत्य बता देते हैं। परशुराम क्रोधित होकर शाप देते हैं कि अंत समय में तुम हमारे द्वारा सिखाई गई विद्या को भूल जाओगे। doston, ये था प्रथम अंक। doston, द्वितीय अंक में लिखेंगे। नाटक के दूसरे अंक में द्रौपदी के विवाह का वर्णन है। पांचाल नरेश द्रुपद के यहाँ उनकी पुत्री द्रौपदी का स्वयंवर होता है। स्वयंवर की शर्त के अनुसार प्रतिभागी को खौलते तेल की कढ़ाई के ऊपर लगे खंभे पर एक घूमते चक्र में बंधी मछली की आंख भेदनी थी। अनेक राजकुमार इसमें असफल हो जाते हैं। कर्ण अपनी विद्या पर विश्वास कर मछली की आंख भेदने आते हैं, लेकिन उनके परिचय से राजा द्रुपद उन्हें प्रतियोगिता के लिए अयोग्य घोषित कर देते हैं। ब्राह्मण वेश में अर्जुन और भीम सभा मंडप में आते हैं। अर्जुन मछली की आंख भेद कर द्रौपदी से विवाह कर लेते हैं। अर्जुन व भीम को दुर्योधन पहचान लेता है। दुर्योधन द्रौपदी को बलपूर्वक छीनने के लिए कर्ण से कहता है, परंतु कर्ण इस अनैतिक कार्य के लिए तैयार नहीं होते। तो दोस्तों, ये था द्वितीय अंक। अब दोस्तों, तृतीय अंक में देखते हैं। नाटक के तीसरे अंक में कर्ण के तपोस्थान का वर्णन है। कर्ण सूर्य की उपासना करते हैं। सूर्य भगवान दर्शन देकर उसे कवच तथा कुंडल देते हैं, साथ ही आशीर्वाद देते हैं कि जब तक ये कवच कुंडल तुम्हारे शरीर पर रहेंगे तब तक कोई अनिष्ट नहीं होगा। कुछ समय बाद इंद्र अर्जुन की रक्षा के लिए ब्राह्मण वेश में आकर दानवीर कर्ण से कवच व कुंडल का दान ले लेते हैं। कर्ण की दानशीलता से प्रसन्न होकर वे उन्हें एक अमोघ शक्ति प्रदान करते हैं, जिसका वार कभी खाली नहीं जाता। इंद्र कर्ण को यह रहस्य भी बता देते हैं कि कुंती से सूर्य के द्वारा कुमारी अवस्था में उनका जन्म हुआ। इस जानकारी के कुछ समय बाद कुंती कर्ण के आश्रम में आती है और कर्ण को बताती है कि वे उनके ज्येष्ठ पुत्र हैं। वह कर्ण से रणभूमि में पांडवों को न मारने का वचन चाहती है, परंतु कर्ण उनसे यह कहता है कि वह अर्जुन के अतिरिक्त अन्य किसी पांडव को नहीं मारेंगे। कुंती कर्ण को आशीर्वाद देकर चली जाती है। दोस्तों, तीसरा अंक यहीं पर समाप्त हो जाता है। चतुर्थ अंक, तो दोस्तों चतुर्थ अंक में देखते हैं नाटक के अंतिम अंक में अर्जुन तथा कर्ण के युद्ध का वर्णन है। कर्ण और अर्जुन का युद्ध होता है। कर्ण अपने बाणों के प्रहार से अर्जुन के रथ को युद्ध क्षेत्र में पीछे हटा देते हैं। कृष्ण कर्ण की प्रशंसा करते हैं जो अर्जुन को अच्छी नहीं लगती। कृष्ण अर्जुन को बताते हैं कि तुम्हारी पताका पर महावीर रथ के पहियों पर शेषनाग और तीनों लोकों का भार लिए मैं रथ पर स्वयं प्रस्तुत हूँ, फिर भी कर्ण ने रथ को पीछे हटा दिया। निश्चय ही वह प्रशंसा का पात्र है। युद्ध स्थल में कर्ण के रथ का पहिया दलदल में फंस जाता है। अर्जुन निहत्थे कर्ण को बाण वर्षा करके घायल कर देते हैं। कर्ण की दान वीरता की परीक्षा लेने के लिए श्री कृष्ण व अर्जुन घायल कर्ण के पास सोने का दान मांगने जाते हैं। कर्ण अपने सोने का दांत तोड़कर उन्हें दे देता है। अब श्री कृष्ण और अर्जुन वास्तविक रूप में प्रकट हो जाते हैं। श्री कृष्ण कर्ण से लिपट जाते हैं और अर्जुन कर्ण के चरण पकड़ लेते हैं। यहीं पर sut putra नाटक की कथा का मार्मिक व अविस्मरणीय अंत होता है। दोस्तों, ये था sut putra natak ka Saransh. दोस्तों, अगर हमारा video आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें।